गंजा व्यक्ति और मक्खी की कहानी गर्मी की दिन थे, बपहर के समय एक गंजा व्यक्ति कहीं से पैदर चला आ रहा था वर थक चुका था, नीचे बैठा सुसा रहा था कि कहीं से एक मक्खी उलती हुई आये और उसके गंजे सिर पर भिंविन आने लगी उसने उसे भगाया, तो वह उल गई, लेकिन कुछ देर बाद आकर फिर से भिंविन आने लगी गंजा व्यक्ति परेशान होने लगा और ये देख मक्खी को मजा आने लगा अब वह बार बार उसकी सिर पर भिंविन आने लगी, मौका पाकर उसने उसे काट दिलिया मक्खी की इस हट से गंजा व्यक्ति तंग आ गया और उसे मारने के लिए जोर सी पंजा मारा मक्खी उल गई और वह पंजा उसे अपने ही सिर्फ पर जा लगा कुछ देर बाद मक्षी फिर से आ गई और कातने लगी इस बार फिर से गंजी व्यक्ती ने उसे पंजा मारा लेकिन वो फिर उल गई और उसे पंजे का वारप ने ली सिर पर पड़ा गंजव लक्ति समझ पया कि इस बुष्ट छोटी सी मक्षी पर युँ जितना ध्यान देगा, वो उसे उतना ही परेशान कर दी इसलिए अधी बार जब वह आई, तो उसने उसे उलाने या भगाने का कोई प्यास नहीं किया जब मक्षी ने देखा कि गंजव लक्ति पर उसकर कोई ध्यान नहीं दे रहा, तो वो कुछी उठकर किसी और को सताने चली गई सीथ, बुष्ट तुछ शत्रू पर ध्यान देकर आप खुरकन उप्तान करते हैं